नमस्कार अब तक की बड़ी खबर हमारे स्थान ले जो आई है आपको बता दे राहूल गांदी करेंगे जम्मू का दौरा जी हाँ माता वैश्णो देवी का करेंगे दर्शन और सियासी गलियारों में इस समय इस बात की है चर्चा आई आपको बता देते हैं क्या है पुरी खबर नमस्कार आप सब देख रहे हैं सच्छी उस नेटवर्क और मैं आपके साथ जार्वे गुपता बता दे कॉंग्रेस संसित राहूल गांधी दो दिन के टूर पर 9 सितंबर को जम्मू पहुंचेंगे और राहूल गांधी कट्रा में सित्माता वैश्णो देवी के दर्शन करेंगे सूत्रों का ये कहना है कि वे पार्टी में तो उसे भी मिलेंगे और राहूल गांधी की जम्मू यात्रा को लेकर संभाग की कॉंग्रेस इकाई में उत्सुफता है साथ ही साथ ये भी बताते राहूल के दोरे के प्रदेश कॉंग्रेस को गतिवीदियो में नई उर्जा आने की उमीद है और इसमें आगमी चुनावों के लिए नई रन्निती पर काम किया जा सकता है और अगर आपको नहीं पता है तो बताते इससे पहले भी राहूल गांदी 9 अगस्त को कश्मीर पहुंचे थे और ते कारेकरम के अलसार वे प्रदेश अद्यक्ष गुलाम एहमद मीर के बेटे की शादी में शामिन हुए थे दौरे के दूसरे दिन सुबा उन्होंने गंदरबाल सित माता खीर बवानी के भी दर्शन किये थे और इसके बाद हजरत बन दर्गा भी गए थे और इसके बाद नब निर्मित कॉंग्रेस भवन का उद्गाटन करने के बाद राहुल गांदी ने केंदर सिर्कार पर जम कर हमला बोला था अपने संबोधन में राहुल गांदी ने कश्मीर के लोगों को जोड़ते हुए जेलम, यहां की रिती रिवाज और संस्कृती का दिक्रवी किया था और अब ठीक एक महीने बाद जी हां यहां यह ख़बर सामने आ रही है कि ठीक एक महीने बाद राहुल गांदी को फिर से जमो का दौरा करेंगे और उनके इस दौरे को लेकर अभी तक पार्टी नेताओं की ओर से कोई ब्यान तो नहीं आया है लेकिन सूत्रों का यह कहना है कि कॉंग्रेस में गुटबाजी को खतम करने के लिए वे पार्टी नेताओं से बाक्चित कर सकते हैं और आपको यह बे बता दे कि कॉंग्रेस पार्टी के कारेकरमों में यह गुटबाजी खुल कर सामने आती रही है जी हाँ प्रदेश कॉंग्रेस के कई अधारिक कारेकरमों में कई विरिष्ट नेता गायब रहे है तो दर्शन को यह थी बड़ी खबर आपके समख्ष जो हमारे सूत्रों ने हमें बताया है और इसके बाद हम आप तक यह बड़ी खबर को जा रहे है जी हाँ खबर यह है कि राहुल गांदी जमु संभाग का करेंगे दौरा और दो डिन के टूर पर यानि 9 से 10 सप्टेंबर को जमु संभाग में राहुल गांदी आएंगे और आपको यह भी बिताते कि खबर यह भी मिली है कि वे कट्रा में सित माता वैश्टों देवी के दर्बार के दर्शन भी करेंगे लेकिन अब यह बड़ा सवाल यह है कि क्या कारण है क्या परपस है इंका जमु संभाग का दौरा करने का जी हाँ इससे पहले भी पूरे एक वहीने पहले इन्होंने कश्मीर का दौरा किया था और उस समय इन्होंने सरकार पर निशाना साधा था लेकिन अब देखना यह है कि जब यह 9 सप्रेंबर को जमु संभाग का दौरा करेंगे तो इस बार क्या देखने को मिलता है तो आपको अपडेट्स देते रहेंगे देखते रहें सची उसने पर जैनू